Hello students, good morning. आज हम BSc part third का zoology का जो सिलेबस है उस सिलेबस को देखेंगे। उसमें जो तीनों पेपर हैं उस पेपर का हम नाम देखते हैं और उस पेपर के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना है इन सब चीज़ों के बारे में समझते हैं। उसके बाद हम पेपर फर्स्ट स्टार्ट करेंगे और पेपर फर्स्ट में यूनिट फर्स्ट का एक छोटा सा टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसमें हम TRYPANOSOMA का external morphology देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले BSc part third का जो zoology है इसमें तीन पेपर हैं। एक है पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट का नाम है applied, applied and economic, applied and economic zoology, ये पेपर फर्स्ट है। उसके बाद पेपर सेकंड देखते हैं। पेपर सेकंड का क्या नाम होगा? पेपर सेकंड के अंतर्गत हमें पढ़ना है बायोटेक्नोलॉजी। पेपर सेकंड के अंतर्गत हमें पढ़ना है बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी। उसके बाद इम्यूनोलॉजी पढ़ना है, इम्यूनोलॉजी। उसके बाद बायोलॉजिकल टूल्स एंड टेक्निक्स भी पढ़ना है, इसी में बायोलॉजिकल टूल्स एंड टेक्निक्स पढ़ना है। उसके बाद इसी में बायोस्टेटिक्स भी है एंड बायोस्टेटिक्स जिसे जैव सांख्यिकी कहते हैं, बायोस्टेटिक्स। उसके बाद हम पेपर थर्ड देखते हैं। पेपर थर्ड में हमें क्या पढ़ना है? पेपर थर्ड, पेपर थर्ड का नाम होगा इकोलॉजी। यहाँ पर हमें जो है इकोलॉजी पढ़ना है, इकोलॉजी। उसके बाद इकोलॉजी के बाद पढ़ना है माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी। और माइक्रोबायोलॉजी के बाद पढ़ना है एनिमल बिहेवियर, एनिमल बिहेवियर।
एनिमल बिहेवियर पढ़ना है और उसके बाद पॉल्यूशन पढ़ना है इसमें, पॉल्यूशन, और टॉक्सिकोलॉजी भी पढ़ना है इसी में, टॉक्सिकोलॉजी। तो ये रहा तीनों पेपर का नाम बीएससी पार्ट थर्ड के zoology का। अप्लाइड एंड economic zoology हो गया, biotechnology, immunology, biological tools and techniques and biostatistics, ये पेपर सेकंड है। उसके बाद पेपर थर्ड में इकोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी है, एनिमल बिहेवियर है, पॉल्यूशन है और टॉक्सिकोलॉजी है। तो ये टोटल जो है बीएससी पार्ट थर्ड के zoology का सिलेबस है। अब हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं पेपर फर्स्ट के बारे में। तो यहाँ हम समझते हैं पेपर फर्स्ट में हमें क्या पढ़ना है। कि पेपर फर्स्ट में हमें पढ़ना है यूनिट फर्स्ट, यानी इस पेपर को भी यूनिट में डिवाइड किया गया। यूनिट फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत हमें पढ़ना है पैरासिटोलॉजी, पैरासिटोलॉजी पढ़ना है, यानी हमें पैरासाइट का अध्ययन करना है। कुछ पैरासाइट का सिलेबस बीएससी पार्ट थर्ड में zoology में दिया गया है, उसके बारे में हमें पढ़ना है, उसका स्ट्रक्चर पढ़ना है और उसका जो है पैथोजेनेसिटी पढ़ना है, उसका जो है डिजीज पढ़ना है, वो किस तरह से डिजीज काज करता है, फिर उसका जो है सिम्टम्स हमें पढ़ना है। मतलब उस पैरासाइट एनिमल्स के बारे में हमें टोटल स्टडी करना है और उसके जो, उसके कारण जो होस्ट में जो डिजीज काज होता है उस डिजीज के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो कौन-कौन से वो पैरासाइट हैं जो इस यूनिट के अंतर्गत हमें पढ़ने हैं, इसमें है सबसे पहले है TRYPANOSOMA. TRYPANOSOMA के बारे में पढ़ना है हमें, TRYPANOSOMA. उसके बाद पढ़ना है जियार्डिया, जियार्डिया के बारे में हमें पढ़ना है। और इसके बाद पढ़ना है जो तीसरा पैरासाइट है वो चरेरिया, वो चरेरिया। तो यहाँ पर टोटल जो है पैरासिटोलॉजी के अंतर्गत हमें तीन पैरासाइट के बारे में पढ़ना है, TRYPANOSOMA, जियार्डिया और वुचरेरिया। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में TRYPANOSOMA के बारे में। सबसे पहले हम TRYPANOSOMA का यहाँ पर सिस्टमेटिक पोजीशन देख लेते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये किस फाइलम का पैरासाइट है। तो ये फाइलम है प्रोटोजोआ फाइलम के अंतर्गत आता है। इसका क्लास जो है वो है मैस्टिगोफोरा और इसका आर्डर है प्रोटोमोनाइडिना और इसकी फैमिली है ट्रिपैनोसोमिडी और इसका जीनस है TRYPANOSOMA और स्पीसीज क्या है? गैम्बियंसी, यानी TRYPANOSOMA गैम्बियंसी इसका पूरा नाम है। तो यहाँ पर हम समझते हैं कि जो TRYPANOSOMA है वो किस तरह से जो है डिजीज काज करता है, या ये जो है किस होस्ट में पाया जाता है, ये अपना लाइफ साइकिल कैसे कंप्लीट करता है और होस्ट में कौन सा डिजीज काज करता है, उस डिजीज का नाम हम देखेंगे। अब यहाँ पर हम देखते हैं TRYPANOSOMA का ब्रीफ हिस्ट्री। ब्रीफ हिस्ट्री में हम ये देखते हैं कि जो TRYPANOSOMA गैम्बियंसी है वो होस्ट की बॉडी में कहाँ पाया जाता है। सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि ये जो TRYPANOSOMA है इसमें टोटल दो होस्ट हैं। एक होस्ट है सीसी फ्लाई जिसे ग्लोसिना पाल्पैलिस जोलॉजिकल नाम है। उसके बाद और इसका जो सेकेंडरी होस्ट है वो क्या है? मैन है, यानी मैन के ब्लड या लिम्फ में या फिर इंटरसेलुलर स्पेस में पाए जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो है एक ऐसा पैरासाइट है जो हमारे बॉडी के अंदर पाया जाता है, हमारे बॉडी के अंदर टिश्यू या ऑर्गन्स के इंटरसेलुलर स्पेसेस के बीच-बीच में पाया जाता है। तो ये कैसा पैरासाइट होगा? इंडो पैरासाइट होगा, हमारे ब्लड में पाया जाता है और ये फ्लैजिलेटेड होता है। तो ये कैसा पैरासाइट होगा? ये होगा हीमोफ्लैजिलेट, हीमोफ्लैजिलेट होगा और इंडो पैरासाइट होगा ऑफ मैन, यानी मैन का इंडो पैरासाइट है, यानी मैन की बॉडी में ये कहाँ पर पाया जाएगा? ब्लड में मिलेगा और लिम्फ में मिलेगा या फिर इंटरसेलुलर स्पेसेस में मिलेगा, या जो सेल के बीच बीच में स्पेस होगा उस स्पेस के फ्लूइड में ये पाए जाते हैं। उसके बाद ये जो है इनहैबिटिंग मतलब रहते हैं या पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाएंगे? ब्लड में पाए जाएंगे, लिम्फ में पाए जाएंगे और इंटरसेलुलर स्पेसेस में पाए जाएंगे। किसके? टिश्यू एंड ऑर्गन्स के, यानी टिश्यू और ऑर्गन के इंटरसेलुलर स्पेस के बीच में ये पाए जाएंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो TRYPANOSOMA है उसको सबसे पहले डिस्क्राइब किया था एक साइंटिस्ट ने जिसका नाम है एटकिंस। इन्होंने 1724 ईस्वी में इसे डिस्क्राइब किया था और ह्यूमन ब्लड में इसे डिस्क्राइब किया गया था फोर्डी के द्वारा सन 1901 ईस्वी में। उसके बाद जो TRYPANOSOMA गैम्बियंसी है उसका जो नाम है वो दिया गया था डाल्टन के द्वारा 1903 ईस्वी में। TRYPANOSOMA की मेनली जो है तीन सब स्पीसीज हैं और तीनों सब स्पीसीज के बारे में हम देखते हैं और तीनों सब स्पीसीज से कौन-कौन सा डिजीज होता है उसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं TRYPANOSOMA, बी का मतलब होता है ब्रूसी गैम्बियंसी, TRYPANOSOMA ब्रूसी गैम्बिया कहते हैं chronic, chronic African, African trypanosomiasis, trypanosomiasis.
Somiasis, chronic African trypanosomiasis. ये जो डिजीज है, ये डिजीज ट्रिपेनोसोमा के किस सब स्पीसीज के द्वारा होगा? ट्रिपेनोसोमा ब्रोसी गैम्बियंसी के द्वारा। और ये कहां पर होगा? ये होगा वेस्ट अफ्रीका में, वेस्ट अफ्रीका में। उसके बाद यहां पर जो है दूसरी सब स्पीसीज है ट्रिपेनोसोमा ब्रोसी रोडेसियंस। तो यहां पर हम देखते हैं कि इस सब स्पीसीज के द्वारा जो डिजीज होगा वो होगा acute, acute African trypanosomiasis, African trypanosomiasis, trypanosomiasis. तो एक्यूट अफ्रीकन ट्रिपेनोसोमियासिस ये कहां पर होगा? ये होगा ईस्ट अफ्रीका में। ये कहां पर होगा? ईस्ट अफ्रीका में। यानी ये डिजीज जो है ईस्ट अफ्रीका में कॉमन होगा। और ये जो डिजीज है जो इस सब स्पीसीज के द्वारा होता है वो वेस्ट अफ्रीका में कॉमन होगा। यानी ये क्रोनिक होगा और ये एक्यूट होगा। क्रोनिक होने का मतलब क्या होगा कि इसके लक्षण जो है दिखाई देने में थोड़ा टाइम लगेंगे, लेकिन जो एक्यूट है इसके लक्षण हमें तुरंत दिखने लगते हैं, कम समय में ही दिखने लगते हैं। तो यहाँ पर हम टोटल दो सब स्पीसीज देखें। अब यहाँ पर जो तीसरा सब स्पीसीज है, ये सब स्पीसीज केवल किसमें डिजीज काज करता है? कैटल में। ये जो है ह्यूमन में, ह्यूमन में नॉर्मल कंडीशन में कोई डिजीज काज नहीं कर पाता है। तो यहाँ पर ये जो तीसरी सब स्पीसीज है ये किसमें डिजीज काज करेगा? कैटल में। ये कैटल में केवल डिजीज काज करेगा, नॉर्मल कंडीशन में ह्यूमन की बॉडी में इसके द्वारा कोई डिजीज नहीं होता है। तो ये तीनों सब स्पीसीज, तीनों सब स्पीसीज के द्वारा जो डिजीज होते हैं उसका हमने नाम लिखा यहाँ पर। अब हम पढ़ते हैं स्ट्रक्चर ऑफ TRYPANOSOMA. TRYPANOSOMA का हम स्ट्रक्चर पढ़ते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ TRYPANOSOMA गैम्बियंसी, या इसे ट्रिपेनोसोमा ब्रोसी गैम्बियंसी भी कहते हैं।
यहाँ पर हम स्ट्रक्चर पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम TRYPANOSOMA का शेप देखते हैं कैसा होता है। इसका शेप देखते हैं। इसका शेप जो है इलांगेटेड होता है, इसका शेप इलांगेटेड होता है और स्पाइंडल शेप्ड होता है। स्पाइंडल शेप्ड मतलब जिसका दोनों सिरा नुकीला होता है, स्पाइंडल शेप्ड, स्पाइंडल शेप्ड होगा। अब यहाँ पर इसका हम फिगर देखते हैं क्या-क्या होगा। एक स्ट्रक्चर्स बनाते हैं यहाँ पर। ये TRYPANOSOMA की बॉडी है, ये सिंगल सेल्ड बॉडी होती है क्योंकि प्रोटोजोआ के एनिमल्स हैं, प्रोटोजोन्स पैरासाइट है, तो प्रोटोजोन्स पैरासाइट की बॉडी सिंगल सेल्ड की बनी होती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये स्पाइंडल शेप्ड बॉडी है और स्पाइंडल शेप्ड बॉडी में ये दोनों सिरा हल्का पतला होता है, बीच वाला जो भाग है वो ब्रॉड होता है और इसके बीचों बीच में एक ओवल शेप्ड न्यूक्लियस पाया जाता है। बाकी इसका क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है। बाकी इसका ये साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म, और इसके बीचों बीच में ओवल शेप्ड न्यूक्लियस पाया जाता है। उसके बाद एक यहाँ डिस्क लाइक स्ट्रक्चर्स होता है और इस डिस्क लाइक स्ट्रक्चर्स को काइनेटोप्लास्ट कहते हैं, काइनेटोप्लास्ट। उसके बाद यहाँ पर ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर्स होता है जिसे बेसल ग्रेन्यूल या ब्लीफेरोप्लास्ट कहते हैं। यहाँ पर क्या मिलेगा, बेसल ग्रेन्यूल या ब्लीफेरोप्लास्ट, और इसी ब्लीफेरोप्लास्ट से ही क्या अराइज करेंगे, फ्लैजला। तो फ्लैजला यहाँ पर जब अराइज करता है तो इसकी बॉडी को भी थोड़ा सा ऐसे कवर करता है। कवर करने के बाद कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर्स होगा और फिर ये फ्री एंड होता है फ्लैजला का। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो फ्लैजला है जो ब्लीफेरोप्लास्ट से निकलता है वो जब बाहर निकलेगा तो यहाँ पर इसकी बॉडी को कवर करेगा। कवर करने के बाद कुछ मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर्स बनाएगा, जिस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर को कहा जाएगा अनड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन। इसे कहा जाएगा अनड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन कहा जाएगा, जो फ्लैजला के द्वारा बनता है।
अनड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन। उसके बाद यहाँ पर भी अनड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन होगा। उसके बाद ये जो फ्लैजला है, ये फ्लैजला का जो सिरा है ये फ्री होता है, ये बॉडी से अटैच नहीं होता है, तो इसे हम लिखते हैं free end of, free end of flagella, free end of flagella. उसके बाद इसकी जो बॉडी है वो कवर्ड होती है पेलिकल के द्वारा। इसकी बॉडी का जो कवर है वो किसका बना होगा, वो बना होगा पेलिकल के द्वारा, पेलिकल के द्वारा। तो ये जो स्ट्रक्चर्स है ये TRYPANOSOMA का स्ट्रक्चर्स है, ये माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर्स है क्योंकि फाइलम प्रोटोजोआ का एनिमल है, तो सिंगल सेल्ड होगा, इसमें सिंगल न्यूक्लियस पाया जाएगा बॉडी के बीच में। ये इधर का जो थोड़ा सा पॉइंटेड पार्ट है ये इसका एंटीरियर एंड होगा, इधर का एंटीरियर एंड होगा, इधर एंटीरियर एंड होगा और इधर का होगा पोस्टीरियर एंड, इधर का होगा पोस्टीरियर एंड। तो ये रहा TRYPANOSOMA गैम्बियंसी का स्ट्रक्चर्स, जिसमें हम देख रहे हैं सिंगल सेल्ड बॉडी है, न्यूक्लियस है, काइनेटोप्लास्ट है, ब्लीफेरोप्लास्ट है जिससे फ्लैजला एराइज करता है। कुछ फ्लैजला बॉडी से अटैच होकर के अनड्यूलेटिंग मेम्ब्रेन के फॉर्म में होता है और कुछ जो है फ्री एंड होता है, मतलब वो फ्री होगा। तो यहाँ पर हम स्ट्रक्चर्स के बाद अब समझ लेते हैं कि जो TRYPANOSOMA गैम्बियंसी है ये अपने लाइफ साइकिल के दौरान कुछ अलग शेप और साइज में दिखता है, जिस फिनोमेना को हम पॉलीमार्फिज्म का नाम देते हैं। यानी ये अपने लाइफ साइकिल के दौरान, यानी ये जब ग्लोसिना पाल्पालिस की बॉडी में होगा तब इसका शेप कुछ दूसरी तरह होगा, जब ये ह्यूमन के ब्लड में आएगा, लिम्फ में आएगा तो इसका शेप कुछ और चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से ये अपने पूरे लाइफ साइकिल के दौरान अलग-अलग शेप में दिखता है, जिसे हम कहते हैं पॉलीमार्फिज्म इन TRYPANOSOMA। तो मेनली जो है टोटल तीन फॉर्म में TRYPANOSOMA अपने लाइफ साइकिल के दौरान दिखता है, तो उस चीज़ को हम पढ़ लेते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट है पॉलीमार्फिज्म। स्ट्रक्चर आपको समझ में आया होगा। अब हम पॉलीमार्फिज्म पढ़ते हैं। चलिए पॉलीमार्फिज्म यानी बहुरूपता पढ़ते हैं। पॉलीमार्फिज्म, यहाँ पर देखा गया कि TRYPANOSOMA अपने लाइफ साइकिल के दौरान टोटल थ्री टाइप के शेप को शो करता है, जिसमें से ये पहला जो टाइप है, जो पहला टाइप है वो है इलांगेटेड स्पाइंडल शेप्ड, यानी जो अभी फिगर आपने बनाया इसमें इस तरह का जो शेप है ये इलांगेटेड स्पाइंडल शेप्ड होगा, इस तरह से। न्यूक्लियस है, ब्लेफेरोप्लास्ट, इससे निकलेगा फ्लैजला, काइनेटोप्लास्ट भी होगा। इस तरह का जो शेप है इसे हम कहते हैं elongated spindle shaped, elongated spindle shaped, spindle shaped. उसके बाद एक और शेप इसमें दिखता है जो थोड़ा सा छोटा और मोटा हो जाता है, जिसके फ्लैजला थोड़ा सा रिड्यूस कर जाते हैं, नहीं दिखाई देते हैं, यानी फ्री फ्लैजला नहीं पाया जाता है इसमें। और इसमें न्यूक्लियस होगा, ये थोड़ा सा मतलब स्मॉल हो जाएगा, थोड़ा सा थिक हो जाएगा, तो इस फॉर्म को कहते हैं स्टम्पी फॉर्म। स्टम्पी का मतलब ही होता है छोटा और मोटा, स्टम्पी फॉर्म। स्टम्पी फॉर्म में भी ये दिखेगा। उसके बाद इलांगेटेड स्पाइनल शेप्ड और स्टम्पी फॉर्म, इन दोनों के बीच का एक कंडीशन शो करने वाला भी शेप इसमें दिखता है, वो है थोड़ा सा कर्व्ड, कर्व्ड शेप्ड होगा इस तरह से, थोड़ा सा मुड़ा होगा इसका एक सिरा। तो यहाँ पर ये फ्लैजला है और फ्लैजला अंडुलेटिंग होगा, फ्री भी होगा। उसके बाद इसमें न्यूक्लियस है, इसे कहते हैं intermediate form, intermediate form, intermediate form. तो ये रहा जो है पॉलीमार्फिज्म, मतलब जो अलग-अलग जो शेप और साइज दिखते हैं TRYPANOSOMA का, उसको हमने यहाँ पर देखा। उसके बाद अब हम जो है नेक्स्ट वीडियो में इसके लाइफ साइकिल के बारे में पढ़ेंगे, इसकी पैथोजेनेसिटी पढ़ेंगे, और ये जो है किस तरह से रोग को उत्पन्न करता है, किस तरह से वेक्टर के द्वारा होस्ट में जाता है, इन सब चीज़ों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।